नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। चैप्टर 10 Service Sector में आपका स्वागत है रमेश सिंह की किताब का। वैसे Service Sector में बहुत ज़्यादा बातें नहीं है बताने को, तो मैं एज्यूम कर रहा हूं कि ये पूरा का पूरा चैप्टर एक वीडियो में ख़त्म हो जाना चाहिए। अगर आप इंडिया के Service Sector की बात करो तो हमारी इकोनॉमी का कोई भी सेक्टर Service Sector के सामने नहीं टिक पाया। वैसे तो अगर आप देखो तो तीन सेक्टर हैं, primary, secondary, tertiary. Tertiary sector को कभी-कभी आपका Service Sector भी कह दिया जाता है। दो और होते हैं क्वाटरनरी, क्विनरी, उनकी यहाँ पे बात नहीं हो रही क्योंकि वो एक अलग आइडियाज है। क्वाटरनरी, क्विनरी सेक्टर मैंने अलग से आपको समझाया है, इनके नाम के साथ मेरे नाम सर्च मार दीजिए तो क्वाटरनरी सेक्टर या क्विनरी सेक्टर मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ सर्च मार दीजिए, आपको रेलिवेंट वीडियो मिल जाएगी। तो जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि Indian services sector has not only outperformed other sectors of the Indian economy but also played an important role in India's integration with the world trade and capital markets. मतलब दूसरे सेक्टर से ज्यादा ग्रोथ तो रही है Service Sector की, हमें इंटरनेशनल इकोनॉमी से जोड़ने का भी काम इसका रहा है। अब देखिए ये जो लिबरलाइजेशन है सर्विसेज की, Service Sector नो डाउट तेजी से बढ़ा है, बट Service Sector के अंदर कुछ ऐसे सब सेक्टर्स हैं जो कि बहुत ज्यादा तेजी से इंडिया में नहीं बढ़े हैं। बट ओवरऑल अगर आप देखोगे तो ओवरऑल Service Sector की जो बढ़ने की स्पीड है वो सबसे ज्यादा है। अच्छा, जो सेक्टर्स नहीं बढ़े हैं ना, वहां पे ये भी बताया गया कि भाई FDI थोड़ी कम आई है, बट जो सबसे मूल बात यहाँ पे ये है वो ये है कि Service Sector बढ़ा तेजी से, बट कब तक? Service Sector के बढ़ने के रेट को आप कब तक सस्टेन कर सकते हैं, बहुत बड़ा सवाल है। तो अगर आपको Service Sector के बढ़ने के रेट को सस्टेन करना है तो डिमांड दोनों होनी चाहिए, डोमेस्टिक और एक्सटर्नल। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है दोस्तों कि देखिए, ज्यादातर जो हमारी सर्विसेज का एक्सपोर्ट होता है ना, वो यूएसए होता है। आपको पता है यूएस यूरोप की बहुत सारी कॉल सेंटर की कंपनीज अपने कस्टमर सर्विस सेंटर वाले काम को इंडिया को आउटसोर्स कर देते हैं, तो उनके कॉल सेंटर्स वगैरह इंडिया में खुले हुए हैं। तो इस प्रकार की हम लोग बहुत सारी सर्विसेज को आउटसोर्स करते हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम यहाँ पे यह है कि हमारे पास Service Sector की जो डिमांड आ रही है बाहर से आ रही है, मतलब विदेश से, यूएस और यूरोप जैसी कंट्रीज हमारे से Service Sector के ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं। कल की डेट में अगर हमारे services exports to these countries कम हो जाते हैं, या मान लो यूएसए या यूरोप अपने आउटसोर्सिंग का काम वियतनाम या फिलीपींस जैसी कंट्री को दे देता है, तो हमारा Service Sector धीमे बढ़ने लगेगा। इसीलिए यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि ओवरऑल अगर हमको अपने Service Sector की ग्रोथ को लॉन्ग टर्म में सस्टेन करना है तो डिमांड एक्सटर्नल भी होनी चाहिए, इंटरनल भी होनी चाहिए। मतलब जो सर्विसेज की डिमांड देश के बाहर से आ रही है वो देश के अंदर से भी आनी चाहिए। समझ गए बात को? देश के बाहर से I hope आप समझ गए हो कि यूएस से कौन से सर्विसेज की डिमांड आ रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ट्यूशन पढ़ाने के लिए सुबह कोई गीता या फिर राहुल जैसा लड़का सुबह उठता हो और ओवरऑल वो यूएस के किसी बच्चे को ट्यूशन पढ़ाता हो, तो ये सर्विस है। यूएस की किसी टीवी कंपनी का कस्टमर केयर हमारे मुंबई में खुला है और मुंबई में जो कस्टमर केयर रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो बैठ के उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं। तो ये होता है आपकी सर्विस की आउटसोर्सिंग, ठीक है। इसी को सर्विस की आउटसोर्सिंग, जो हमारे टीसीएस जैसी कंपनीज हैं ये आउटसोर्सिंग में ही इन्वॉल्व है, ये सर्विस लेड एक्सपोर्ट्स में ही इन्वॉल्व है। समझ गए आप बात को? तो ये चीजें होती हैं।
तो ब्रॉड बेस्ड ग्रोथ के लिए क्या जरूरी है? जरूरी यह है कि balanced, equitable and employment oriented growth हो और इसमें डिमांड केवल एक्सटर्नली ना रहे, इंटरनल भी रहे। इसके लिए बहुत सारे चेंजेस की जरूरत है। तो बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चरल, रेगुलेटरी और FDI लिबरलाइजेशन इन सर्विसेज, इस प्रकार के बहुत से रिफॉर्म्स की हमको जरूरत है। अभी कौन-कौन से सेक्टर में FDI लिबरलाइजेशन की बात कर रहे हैं, तो फॉर एग्जांपल लीगल सेक्टर। अगर आपने लीगल सेक्टर के बारे में सुना हो दोस्तों, तो कभी सुना है कि कोई फॉरेन की लीगल कंपनी आके इंडिया में ऑपरेट कर रही है? इंडिया में जो भी एडवोकेट वाली कंपनी है या चार्टर्ड अकाउंटेंट वाली कंपनी है, वो सब इंडियन कंपनीज हैं और ओवरऑल उसमें सब इंडियन एडवोकेट्स हैं। आप देखोगे कि कोई भी एक्सटर्नल विदेश की लीगल फर्म इंडिया में ऑपरेट नहीं करती है, क्योंकि ओवरऑल इंडिया में लीगल सेक्टर में FDI अलाउ ही नहीं करी गई है। तो इसीलिए FDI रिफॉर्म्स भी लिखा हुआ है। तो मतलब हमारे यहाँ पे सर्विसेज सेक्टर में बहुत सारे रिफॉर्म्स की आवश्यकता है, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। फिर चूंकि ये बारहवां एडिशन में, तेरहवें एडिशन में एक सर्विसेज इन 2021, बेसिकली ये जो कोरोना के पैंडेमिक का इंपैक्ट आया उसकी वजह से लॉकडाउन लग गया, सोशल डिस्टेंसिंग मेजर्स लग गए, तो जो कॉन्टैक्ट इंटेंसिव Service Sector है ये बंद पड़ गया ऑलमोस्ट। 2020-21 के पहले छह महीनों में आप देखोगे जो Service Sector है वो ऑलमोस्ट 16% गिरा है। और Service Sector की इंपॉर्टेंस आप इस बात से समझ सकते हो कि टोटल 54% ऑफ द इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट करता है Service Sector. अगर हम अपनी जीडीपी की बात करें तो टोटल जीडीपी में 54% कंट्रीब्यूशन Service Sector से आता है। ओवरऑल जितनी FDI आती है इंडिया के अंदर उसकी 80% FDI, लगभग फोर बाई फिफ्थ FDI किसमें आती है? Service Sector में आती है। तो भले ही Service Sector में FDI को कुछ पर्टिकुलर सब सेक्टर्स में ब्लॉक किया गया है, जैसे लीगल सेक्टर्स, बट बाई कम्युनिकेशन, जैसे फॉर एग्जांपल टेलीकॉम सेक्टर है, अभी रिसेंटली फेसबुक ने जियो में इन्वेस्ट किया था। तो ओवरऑल FDI इंडिया में आ भी Service Sector में रही है। हम लोग इस बात से परेशान है कि कंस्ट्रक्शन, मैन्युफैक्चरिंग, सेकेंडरी सेक्टर में क्यों नहीं आती FDI, Service Sector में क्यों आती है FDI. प्लस पिछले कुछ सालों में दोस्तों हमारी कंट्री में ये डिबेट भी चली है कि भाई हमारे देश में कौन सा ऐसा सेक्टर है जिसने हमारे ग्रोथ प्रोसेस को लीड किया है, मतलब which sector of the economy is leading our growth process. तो इसके ऊपर काफी बहस हुई। 2001 से लेकर 2012 तक के टाइम पीरियड में अगर आप देखो तो Service Sector कंट्रीब्यूट करता है अप्रॉक्सीमेटली 62% ऑफ द इकोनॉमी। ये देखिए 62% ऑफ द जीडीपी 2001 से लेकर 2012 तक कौन डोमिनेट करता था? Service sector. अगर इकोनॉमिक सर्वे 2014-15 को देखा जाए तो ये बोला गया कि भाई manufacturing sector is more important than service sector. देखिए पॉलिसी मेकिंग के लिए डेफिनेटली सरकार को एक चीज पे तय करना पड़ेगा कि वो किस सेक्टर को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मानते हैं। वैसे तो वो हर सेक्टर की ग्रोथ के लिए सरकार काम करती है, बट अगर किसी एक सेक्टर को इंपॉर्टेंट मानने की बात की जाए तो इकोनॉमिक सर्वे 2014-15 ने बोला मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जबकि अगर आप स्टैटिस्टिक्स को देखोगे ना तो ऐसा लगेगा कि Service Sector बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, ये जरूर है कि अगर आप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बात करो तो एम्प्लॉयमेंट को क्रिएट करने का पोटेंशियल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में बहुत ज्यादा है।
एमएसएमईज बहुत ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में खुल सकती हैं। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में स्किल्ड लेबर फोर्स के साथ अनस्किल्ड लेबर फोर्स भी काम कर सकता है। Service Sector में कोई अनस्किल्ड लेबर फोर्स काम नहीं कर सकता। इवन अगर आप बीपीओ की बात कर लो या फिर कस्टमर केयर वाला जो काम होता है उसकी बात कर लो, वहां पे भी एक स्किल्ड इंडिविजुअल ही काम कर सकता है, एक अनस्किल्ड इंडिविजुअल काम नहीं कर सकता है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर में एक अनस्किल्ड इंडिविजुअल भी काम कर सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे बोला गया कि रियल में एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने के लिए और लॉन्ग टर्म में हमारे टेक्निकल नो हाउ और हमारे ओवरऑल डेवलपमेंट और एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने के लिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे ज्यादा फोकस देने की जरूरत है। But at the same point of time services भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि सर्विसेज का पोटेंशियल बहुत ज्यादा है। No doubt manufacturing sector is important, but manufacturing sector से बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रही है Service Sector हमारी इकोनॉमी में। अब परफॉर्मेंस ओवरव्यू की बात करें तो हमको पता है हॉस्पिटैलिटी, Tourism, एविएशन, ये जो सब सेक्टर्स हैं आपके Service Sector के, ये बहुत ज्यादा इंपैक्ट हुए हैं कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के चलते। अगर इसके कुछ स्टैटिस्टिक्स देखे गए तो स्टैटिस्टिक्स ये बताते हैं कि भैया Service Sector में ओवरऑल आप देखोगे कि 16% का कॉन्ट्रैक्शन हुआ है। ओवरऑल Service Sector में मैंने आपको बताया ना कि पहले छह महीनों में 16% का कॉन्ट्रैक्शन हुआ है, जिसमें से अगर आप बात करो तो trade, hotel, transport, communication services related to broadcasting, ये 31.5% कम हुई है। ग्रॉस वैल्यू अगर आप एडेड की बात करो इस सेक्टर की, यानी Service Sector की, तो 2020-21 में टोटल ग्रॉस वैल्यू एडेड में जो निगेटिव ग्रोथ है वो माइनस आठ पॉइंट आठ परसेंट है। अगर आप ओवरऑल 2019-20 की ग्रोथ देखो 2018-19 के ऊपर जीवीए में, तो वो 5.5% की ग्रोथ रेट है। लेकिन अगर आप 2020-21 देखो व्हेन कंपेयर टू 2019-20, तो भैया माइनस एट पॉइंट एट परसेंट हमारा ग्रॉस वैल्यू एडेड 8.8% घट गया है। अब आप बोलोगे सर ये ग्रॉस वैल्यू एडेड और जीडीपी क्यों बोलते रहते हो, तो ग्रॉस वैल्यू एडेड और जीडीपी के बीच का डिफरेंस मैंने रमेश सिंह की बहुत शुरुआती वीडियो में समझा दिया है। आप शुरुआत से नहीं देख रहे हैं तो शुरुआत से देखिए वीडियोस को। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। हो सके तो ज्वाइन बटन जरूर दबाएं, आपके ज्वाइन बटन दबाने से काफी फायदा होगा। तो please click the join button if you can. और साथ साथ इंस्टाग्राम पे चाहे तो फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप चाहिए तो ज्वाइन कर लीजिए। वहां पे आपको करंट अफेयर्स के जो पीडीएफ है वो मैं रेगुलरली अवेलेबल करवाता रहता हूँ। अगर कोई भी अनाउंसमेंट होगा चैनल से रिलेटेड तो उसका अपडेट भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दिया जाएगा। फिर कोरोना के समय ये भी देखा जा देखा गया कि जो रेल फ्रेट है, मतलब रेलवे के थ्रू जो ट्रांसपोर्ट किया जाता है सामान एक जगह से दूसरी जगह, वो अप्रैल 2020 में पिछले अप्रैल 2019 के कंपैरिजन में 35.3% गिर गया। मतलब अप्रैल 2020 अगर आप देखोगे और उसको अप्रैल 2019 से कंपेयर करोगे तो 35.3% का रेलवे ट्रैफिक गिरा है।
उसका डोमेस्टिक एयर ट्रैफिक भी गिरा है। IHS Markit India survey business activity index के हिसाब से सर्विस परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स भी गिरा है, पीएमआई इंडेक्स गिरा है। पीएमआई इंडेक्स के बारे में हमने बहुत बार बात की अपने करंट अफेयर्स के लेक्चर्स में। पीएमआई इंडेक्स क्या बताता है कि अगर आपका पीएमआई इंडेक्स 50 से ऊपर जा रहा है, मतलब जिस भी पर्टिकुलर सेक्टर का वो पीएमआई इंडेक्स है वो सेक्टर बढ़ रहा है, और अगर पीएमआई इंडेक्स 50 के नीचे है तो मतलब वो सेक्टर बढ़ नहीं रहा है, वो सेक्टर घट रहा है, गिर रहा है। तो ये दिखाता है आपका पीएमआई इंडेक्स। तो जो परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स था सर्विसेज का, इसको अगर आप फरवरी 2020 में देखोगे तो 57.5 में चला था। समझिए फरवरी 2020, अभी कोरोना का लॉकडाउन नहीं लगा है, चाइना से कोरोना की खबरें आ रही हैं, पर ठीक है अभी हमारे यहाँ पे एक्टिविटी नॉर्मलाइज्ड है। 57.5 पे चल रहा है पीएमआई और बहुत अच्छा होता है पीएमआई। मैंने आपको बताया कि पीएमआई 50 से ज्यादा है मतलब आपकी इकोनॉमी उस पर्टिकुलर सेक्टर का इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बहुत अच्छे हैं, वो बढ़ रहा है, और 50 से कम हो गया तो मतलब उस सेक्टर के इकोनॉमिक इंडिकेटर्स नीचे जा रहे हैं। अब फरवरी 2020 से जैसे ही आप अप्रैल 2020 में पहुंचते हो, सर्विसेज पीएमआई कितने पे पहुंच जाएगा? 5.4 पे। सोचिए 57.5 पे चल रहा था, पिछले 85 महीनों में सबसे अच्छा पीएमआई इंडेक्स था ये सर्विसेज का फरवरी 2020 में, और बस दो महीनों में थैंक्स टू कोरोना ये 5.4 पे पहुंच गया। बाद में थोड़ा थोड़ा रिकवर हुआ, लेकिन ये रिकवरी का जो रेट है वो करंट अफेयर से ज्यादा रिलेट करिए, क्योंकि रीजन बीइंग कि ये डाटा अपडेट होता रहता है। यहाँ पे पुराना डाटा है, ऑब्वियसली बात है, रमेश सिंह जी जब इस बुक को छाप रहे होंगे तो उस समय पे जो सबसे लेटेस्ट डाटा होगा उन्होंने वो इस्तेमाल किया होगा, लेकिन अब डाटा बहुत अपडेट हो गया है, ठीक है। तो अपडेटेड डाटा डेली बेसिस पे आपको करंट अफेयर्स में मिलता है। फिर अगर बात की जाए सर्विसेज इन स्टेट्स, अलग अलग राज्य की सरकारें जो है वहां पे सर्विसेज कैसे चल रही है, तो आप देखोगे कि जो ग्रॉस स्टेट वैल्यू एडेड होता है, जीवीए का कॉन्सेप्ट अगर आप देश से हटा के स्टेट में लगाओ, तो ये जो Service Sector है 33 में से 15, मतलब जो 33 यूनियन स्टेट्स और टेरिटरीज हैं उसमें से आप कह सकते हो कि 15 यूनियन स्टेट्स और टेरिटरीज में ओवरऑल जीएसवीए 50% से ज्यादा है। मतलब out of total states and union territories 15 states और यूनियन टेरिटरीज में जो आपका Service Sector का कंट्रीब्यूशन है in gross state value added, समझिए Service Sector का contribution in gross sector value added 15 states और यूनियन टेरिटरी में 50% से ज्यादा है। वहीं पे अगर आप देखोगे तो आठ स्टेट्स में, आठ स्टेट्स में यही Service Sector का contribution gross state value added में 60% से ज्यादा है। इनफैक्ट अगर आप चंडीगढ़ और दिल्ली जैसे यूनियन टेरिटरीज की बात करेंगे तो चंडीगढ़ और दिल्ली में Service Sector का contribution gross state value added में 85% से ज्यादा है। और अगर आप सिक्किम की बात करोगे तो वहां केवल 27.02%। और भी बहुत से स्टेट्स हैं जहां पे सर्विसेज का contribution gross state value added में बहुत कम है, जैसे त्रिपुरा, उत्तराखंड, आंध्र प्रदेश, गुजरात वगैरह, ये हो गया।
फिर अगर आप FDI इनफ्लोज की बात करो कि हमारे देश में ओवरऑल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कितनी आ रही है, तो यहाँ पे लेटेस्ट डाटा मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2020 देखते हो, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2020 कौन निकालेगा, तो उंकटैड निकालेगा, United Nations Conference on Trade and Development. तो ये जो वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट आई 2020 की, ये क्या बोलती है? ये बोलती है कि India is the ninth largest foreign direct investment recipient. मतलब दुनिया में अगर सारी कंट्रीज की अगर आप रैंकिंग बनाओ कि कौन सी कंट्रीज के पास सबसे ज्यादा FDI है, तो नवे नंबर पे सबसे ऊपर कौन है? इंडिया है। इससे एक साल पहले कितने पे नंबर पे था इंडिया? बारहवें नंबर पे था। तो तीन रैंक्स का इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। तो कुल मिला के अगर आप देखोगे तो पैंडेमिक के दौरान भी जो Service Sector में FDI आई है वो FDI अच्छी खासी आई है। तो नो डाउट हमारे यहाँ पे जो FDI आती है Service Sector में काफी अच्छी FDI आती है। इनफैक्ट ज्यादातर FDI हमारे यहाँ पे Service Sector में आती है। हम चाहते हैं कि FDI मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में ज्यादा आए, बट Service Sector में आती है, क्या कर सकते हैं। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में हम FDI क्यों ज्यादा चाहते हैं? क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने का जो स्कोप है वो बढ़ेगा। हम Service Sector में भी चाहते हैं, बट अगर आप कंपेयर करोगे Service Sector और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को, तो FDI लाने में सर्विसेज सेक्टर ज्यादा एफिशिएंट है when compare to the manufacturing sector. फिर Service Sector में अगर ट्रेड की बात की जाए, ये पुराना डाटा है, मैं आपको नया डाटा बता रहा हूं। दुनिया भर का वर्ल्ड ट्रेड और ग्लोबल सप्लाई चेन हिल गई थी कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के चलते। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने प्रोजेक्ट किया कि जो ग्लोबल मर्चेंडाइज ट्रेड है, मतलब जो सामान का ट्रेड वॉल्यूम है, इसकी जो ग्रोथ है वो 2020 में 9.2% से घटेगी। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने बोला कि जो मर्चेंडाइज ट्रेड वॉल्यूम है वो 9.2% से घटेगा 2020 में, और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने बोला कि जो गुड्स एंड सर्विसेज में ग्लोबल ट्रेड है वो 2020 में 10.4% से घटेगा। ठीक है भाई, ओवरऑल अगर आप बात करो तो चलिए, घटना तो था ही, हर जगह पे चीजें घटी रही थी। WTO services trade activity index, ये जो WTO services trade activity index है, इसने बोला कि ओवरऑल जो ग्लोबल ट्रेड है कॉमर्शियल सर्विसेज में, ये आप कह सकते हैं कि 4.3% घटा है पहले तीन महीने ऑफ 2020 में। खैर अब इतना एग्जैक्ट डाटा आपको जानने की जरूरत नहीं है। सर्विसेज ट्रेड की बात की जाए तो हम Service Sector एक्सपोर्ट की बात करते हैं, इंडिया के कंटेक्स्ट में बात करते हैं। अब ये डाटा इंपॉर्टेंट है, अभी जो मैंने बताया वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Service Sector एक्सपोर्ट की बात की जाए तो हम टॉप टेन ट्रेडिंग कंट्रीज में आते हैं। अगर आप कॉमर्शियल सर्विसेज की बात करो, 2019 की बात करो, तो Service Sector एक्सपोर्ट्स में हम पूरी दुनिया का साढ़े तीन परसेंट एक्सपोर्ट करते हैं। मतलब Service Sector में ओवरऑल जितना भी एक्सपोर्ट होता है पूरी दुनिया में, उसका साढ़े तीन परसेंट कौन एक्सपोर्ट करता है? इंडिया एक्सपोर्ट करता है। ओके, और हमने कोरोना के बाद भी अपने Service Sector के एक्सपोर्ट्स को मेंटेन करके रखा है, हमने उसको बहुत ज्यादा नीचे गिरने नहीं दिया है। ओके, मर्चेंटाइज ट्रेड बहुत नीचे गिरा है, लेकिन Service Sector का एक्सपोर्ट हमने कम नहीं होने दिया। अब आप बोलोगे Service Sector के एक्सपोर्ट में आता क्या क्या है, तो भाई ये जो हमको काम मिलता है ना आउटसोर्सिंग का, यूएस से यूरोप से कस्टमर केयर वाला, ये भी आपका सर्विस एक्सपोर्ट में आता है। जब ओवरऑल बाहर के लोग मतलब विदेशी हमारे देश में घूमने के लिए आते हैं तो वो भी सर्विस एक्सपोर्ट है। भले ही ओवरऑल, अब समझिए एक यूएस का नागरिक इंडिया में आया, खूब सारे डॉलर लेके आया, एक हजार डॉलर लेके आया, वो दस दिन इंडिया में रहा, उसने एक हजार रुपए, एक हजार डॉलर उड़ाए। अब वो एक हजार डॉलर कहाँ से लेके आया था? अमेरिका से लेके आया था। उसने इंडियन इकोनॉमी में एक हजार डॉलर खत्म किए, तो पैसा कहाँ आया? पैसा इंडिया में आया। और हमने सर्विस क्या एक्सपोर्ट की, तो उसने इंडिया में आके घूमा फिरा, रेस्टोरेंटों में खाना आना खाया, हमारे जो टूरिस्ट स्पॉट्स थे वहां पे गया, तो ये सर्विसेज एक्सपोर्ट की हमने। पॉइंट समझ में आ गया? तो Tourism भी एक प्रकार से सर्विसेज में आता है। ऐसी बहुत सी सर्विसेज होती हैं, आपको ऑनलाइन कोचिंग पढ़ा रहे हो किसी फॉरेन के बच्चों को जिसके लिए आपके पास पैसा आ रहा है, आप किसी भी प्रकार की सर्विस को एक्सपोर्ट करो, सामान नहीं सर्विस, तो वो हो जाता है आपका सर्विस एक्सपोर्ट। और दुनिया भर की सर्विस एक्सपोर्ट का हमारे पास कितना है? साढ़े तीन परसेंट। फिर भाई ओवरऑल अगर आप देखोगे तो जो नेट सर्विसेज एक्सपोर्ट रिसिप्ट है वो 2020-21 में 41.67 बिलियन डॉलर। अब ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बता रहा हूं, बाद में इसको समझाऊंगा। जो net service export receipt, net service export receipt 2020-21 में 41.67 बिलियन डॉलर, और ये चीज 2019-20 में कितनी थी? 40.47 बिलियन डॉलर। तो 2019-20 में नेट सर्विस एक्सपोर्ट रिसिप्ट थी चालीस दशमलव चार सात बिलियन डॉलर और 2020-21 में हो गई इकतालीस दशमलव सड़सठ बिलियन डॉलर। अब हमको समझना पड़ेगा नेट सर्विसेज एक्सपोर्ट रिसिप्ट क्या होता है। देखिए, हम सर्विसेज को एक्सपोर्ट करते हैं तो हम सर्विसेज को इंपोर्ट भी तो करते हैं। हमारे देश के भी लोग तो फॉरेन में घूमने जाते हैं तो वो इंडियन रुपी को फिर डॉलर में कन्वर्ट करके वहां पे खत्म करेंगे। तो हम, हमारे टूरिस्ट अगर विदेश में घूमने जा रहे हैं तो हम इंपोर्ट कर रहे हैं सर्विसेज को, और भी बहुत प्रकार की सर्विसेज को हम लोग इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो जब हम सर्विसेज को इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, तो वो सर्विस इंपोर्ट हो गया, और हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो सर्विस एक्सपोर्ट हो गया। अब हमारे देश का जो सर्विस एक्सपोर्ट है वो सर्विस इंपोर्ट से ज्यादा है, तो उसके चलते अगर आप सर्विस एक्सपोर्ट में से सर्विस इंपोर्ट माइनस कर देते हो तो जो चीज निकल के आती है वो होती है नेट सर्विस एक्सपोर्ट रिसिप्ट। और नेट सर्विस एक्सपोर्ट रिसिप्ट 2020-21 में पैंडेमिक के दौरान बढ़ा है when compare to 2019-20। I hope आपको समझ में आ गया हो। तो सर्विस एक्सपोर्ट अलग चीज हो गई और नेट सर्विसेज एक्सपोर्ट रिसिप्ट ये अलग चीज हो गई, दोनों चीजों में फर्क है, ठीक है। आप कंफ्यूज ना हो जाओ इसलिए मैंने आपको नेट सर्विसेज एक्सपोर्ट रिसिप्ट समझा दिया।
फिर अगर बात की जाए तो हम लोग सर्विस एक्सपोर्ट ग्रोथ की बात करें। देखिए ओवरऑल हम लोग कितनी चीजें ग्रोथ करते हैं, मतलब हमारा जो सर्विसेज का टोटल एक्सपोर्ट बास्केट है वो कितनी तेजी से बढ़ रहा है। तो ओवरऑल आप देखोगे 2019-20 में जो सर्विस रिलेटेड प्रोडक्ट्स को हमने एक्सपोर्ट किया था उसमें जो इंक्रीमेंट था केवल ढाई परसेंट का था व्हेन कंपेयर टू 2018-19। समझिए अगर हम बात कर रहे हैं 2019-20 की, हम 2019-20 के अगर Service Sector के एक्सपोर्ट्स को एसेस करेंगे तो किसके रिस्पेक्ट में एसेस करेंगे, 2018-19 के रिस्पेक्ट में एसेस करेंगे। तो 2018-19 के रिस्पेक्ट में 2019-20 के जो सर्विस एक्सपोर्ट्स थे वो ढाई प्रतिशत ज्यादा थे, लेकिन 2018-19 के जो सर्विस एक्सपोर्ट थे वो 2017-18 के रिस्पेक्ट में 6.6% ज्यादा थे। मतलब 2019-20 में सर्विस एक्सपोर्ट्स उतनी तेजी से नहीं बढ़े हैं, लेकिन जब पैंडेमिक का लॉकडाउन लगा ना तब सर्विस एक्सपोर्ट घट गए। सर्विस एक्सपोर्ट घट गया भाई हाउ मच, 7.87%। तो 2020-21 में जो हमारे सर्विस एक्सपोर्ट्स हैं व्हेन कंपेयर टू 2019-20 वो 7.87% घटे। अब ये कुछ स्पेसिफिक स्टैटिस्टिक्स हैं जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टैटिस्टिक्स मिलते हैं, वही मैं आपको बताता हूँ। ज्यादा स्टैटिस्टिक्स मैं आपको बताता नहीं हूँ, रमेश सिंह में बिल्कुल भरे पड़े हैं। अगर मैं बताने पे आ जाऊँ तो मतलब एक ये सर्विस वाला चैप्टर जो कि मैं एक वीडियो में टारगेट कर रहा हूँ खत्म करने को, इसको 20 वीडियो में भी खत्म नहीं कर पाऊंगा। तो ये सब बातें बताई गई। फिर अगर आप देखोगे तो जो फॉरेन टूरिस्ट अराइवल है हमारे यहाँ पे वो कम हो गए। लॉकडाउन लग गया तो हमने फॉरेनर्स को आना ही बंद कर दिया। भैया कोरोना फैल रहा था, कोरोना फॉरेन से ही आया था, तो फॉरेनर्स वेलकम थोड़ी ना होंगे इंडिया में, तो Tourism पूरा ठप कर गया। ना इंडिया से लोग बाहर जा रहे थे, ना ही बाहर से लोग अंदर आ रहे थे। तो आप देखोगे कि ओवरऑल बहुत तगड़े से जो टूरिस्ट ड्रॉप था, टूरिस्ट फुटफॉल था इंडिया में, वो गिरा है। सिग्निफिकेंट ड्रॉप देखने को मिला है फॉरेन टूरिस्ट अराइवल में। जो ट्रैवल रिसिप्ट है वो 2020-21 में 73.49% घटी है। अगर आप 2019-20 की बात करोगे तो 2019-20 में ओवरऑल जो फॉरेन टूरिस्ट अराइवल था ना वो 8.21% बढ़ा था और 2020-21 में वो 73.49% घटा है। तो ये स्पेसिफिक कुछ चीजें हैं जो अगर आप याद रख सकते हो तो आप याद रख लेना। अच्छा, फिर एक चीज समझनी है, सर्विस एक्सपोर्ट घटा। हमने अभी देखा कि 2020-21 में सर्विस एक्सपोर्ट घटा है 7.87% से, हमारा सर्विस इंपोर्ट भी घटा है। 2020-21 में, 2020-21 में जो हमारा सर्विस इंपोर्ट है, हम जिन सर्विसेज को इंपोर्ट करते हैं वो भी 13.95% घटा है। तो हमारे सर्विस इंपोर्ट भी घटे, हमारे सर्विस एक्सपोर्ट भी घटे। ठीक है भाई, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डाटा है, इन डाटा को जितना हो सके आप याद रखिएगा। फिर हम लोग कुछ सेक्टर वाइज बात कर लेते हैं। यहाँ पे सेक्टर वाइज अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहला सेक्टर आता है आपका Tourism Sector. देखिए, Tourism एक मेजर इंजन है हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ का। अगर आप जीडीपी की बात करो तो जीडीपी में काफी हद तक Tourism कंट्रीब्यूट करता है, पाँच प्रतिशत कंट्रीब्यूट करता है। फॉरेन एक्सचेंज काफी आता है इंडिया में Tourism के चलते। जो भी फॉरेनर्स आते हैं, जहां से भी आ रहे हैं, वो अपनी करेंसी लेके आएंगे और इंडिया में इसको आईएनआर से कन्वर्ट करेंगे, तो हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ेगा। अब कोविड नाइन्टीन के चलते हमारे Tourism Sector पे भी इंपैक्ट पड़ा। यहाँ पे कोविड नाइन्टीन का डाटा नहीं दे रखा है, जो कि ये पीपीटीज मैंने बनाई थी आपके ट्वेल्थ एडिशन के हिसाब से, और मैं पढ़ा रहा हूँ आपको थर्टींथ एडिशन, बीच में थर्टींथ एडिशन आ गया। तो ओवरऑल अगर आप world Tourism barometer of the United Nations World Tourism Organization की बात करो, जिसका दो हज़ार दिसंबर 2020 का एडिशन निकला था, दुनिया भर में 2020 के पहले 10 महीनों में जो ओवरऑल ट्रैफिक घटा है ना, 72% घटा है। बेसिकली पूरी दुनिया में जो इंटरनेशनल अराइवल्स थे Tourism के, वो 72% घटे थे, 72% ट्रैफिक गिर गया था Tourism का। फिर इंडिया को इंडियंस जो कि बाहर फंस गए थे, दूसरे देशों में फंस गए थे, उनको निकालने के लिए वंदे भारत मिशन चलाया गया। बहुत सारे ट्रांसपोर्ट बबल्स लगाए गए, जो कि अगर आप ओवरऑल Tourism को देखोगे, ठीक है ना, ट्रैवल को देखोगे, तो वैसे तो लॉकडाउन लगा हुआ था, लेकिन ट्रांसपोर्ट बबल है तो फ्लाइटें चल सकती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो इंडिया और यूएई के बीच में ट्रांसपोर्ट बबल है, तो यूएई की फ्लाइट, जो फ्लाइट्स हैं, जो एयरलाइंस हैं, वो इंडिया में ऑपरेट कर सकती हैं, इंडिया वाले यूएई में ऑपरेट कर सकते हैं। अगर ट्रांसपोर्ट बबल नहीं है तो कोरोना के चलते फिर डायरेक्ट फ्लाइट नहीं उड़ेंगी। जैसे मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, मैं टर्की गया था लगभग मार्च अप्रैल 2021 में। तो हुआ यह कि पहले मेरी डायरेक्ट फ्लाइट थी इंडिया से टर्की की, लेकिन चूंकि टर्की और इंडिया के बीच में कोई ट्रेवल बबल नहीं था, कोई ट्रांसपोर्ट बबल नहीं था, तो वो जो डायरेक्ट फ्लाइट थी वो कैंसिल हो गई और फिर मुझे वाया फ्लाइट लेने लगी। तो मैंने वाया फिर दुबई के थ्रू होकर मुझे जाना पड़ा। तो ये होता है ट्रांसपोर्ट बबल। मतलब पैंडेमिक के समय पे ट्रांसपोर्ट बबल बहुत ज्यादा न्यूज में है। ट्रांसपोर्ट बबल से चीजें काफी आसान हो जाती है, मतलब ट्रांसपोर्ट बबल से आपको फिर डायरेक्ट फ्लाइट मिल जाएगी। अगर किन्हीं दो कंट्रीज के बीच में ट्रांसपोर्ट बबल है तो आपको सीधी फ्लाइट वहां के लिए मिलेगी। और पैंडेमिक के समय पे ट्रांसपोर्ट बबल की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा हो गई थी। चूंकि हमारा यूएई के साथ ट्रांसपोर्ट बबल था और यूएई में आता है दुबई, और दुबई एक ऐसा एयरपोर्ट है जिसको हर कोई ट्रांजिट के लिए इस्तेमाल करता है, इसीलिए जो लोग भी इंडिया के अंदर आ रहे थे या इंडिया से जा रहे थे वो वाया दुबई जा रहे थे, बिकॉज यूएई का इंडिया के साथ एक ट्रांसपोर्ट बबल था। तो ट्रांसपोर्ट बबल एक एयर ट्रेवल अरेंजमेंट होता है, टेम्परेरी अरेंजमेंट्स होते हैं दो कंट्रीज के बीच में, जो कि रीस्टार्ट करते हैं कॉमर्शियल पैसेंजर सर्विसेज को जब रेगुलर इंटरनेशनल फ्लाइट सस्पेंडेड है, और अभी पैंडेमिक की वजह से रेगुलर फ्लाइट्स सस्पेंडेड थी।
फिर यहाँ पे कुछ बहुत स्पेसिफिक स्टैटिस्टिक्स दे रखे हैं फॉरेन टूरिस्ट अराइवल को लेके और फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स को लेके Tourism Sector में। अब इसमें कितनी इंपॉर्टेंट है, कितनी इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं थोड़ा सा इसमें अचंभित हूँ। बहुत सारे स्टैटिस्टिक्स हैं, मैं बहुत ज़्यादा आपको बता के कंफ्यूज नहीं करना चाहता। अगर फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स की बात की जाए तो 2019 में, 2019 में Tourism से इंडिया ने कमाए 30.06 बिलियन डॉलर। ध्यान दीजिएगा, मैं आपको यहाँ पे एक फिगर बता रहा हूँ फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग का। एक मिनट मैं थोड़ा मार्कर दूसरा ऑन कर लेता हूँ, तब थोड़ा क्लियर हो जाएगा। हम्म, मैं बात कर रहा हूँ किसकी? मैं बात कर रहा हूँ फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स की। तो अगर फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स की बात की जाए तो 2019 में इंडिया ने कितने कमाए फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग में? 30.06 बिलियन डॉलर। और अपडेटेड डाटा चाहिए तो मेरे करंट अफेयर्स देखिए। 2018 में हमने कितने कमाए थे फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग Tourism के थ्रू? 28.59 बिलियन डॉलर्स। फिर एक चीज है फॉरेन टूरिस्ट अराइवल्स। अगर हम एफटीए की बात करें, 2019 और 2018 का ही डाटा दे रखा है तो मैं वही डिस्कस कर रहा हूं। 2019 की बात की जाए तो 2019 में फॉरेन टूरिस्ट अराइवल थे इंडिया में 10.93 मिलियन और 2018 में ये फॉरेन टूरिस्ट अराइवल इंडिया में कितने थे? ये थे आपके 10.56 मिलियन। तो ये दो स्टैटिस्टिक्स और बता दिए। तो यही दो स्टैटिस्टिक्स आप याद रखो, बहुत ज्यादा आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, जो जो मैं बता रहा हूं उतना याद रखो। फिर अगर इंटरनेशनल Tourism अराइवल की बात की जाए 2019 में, तो 2019 में हमारा इंटरनेशनल टूरिस्ट अराइवल्स में रैंक थी 23rd, मतलब दुनिया में सबसे ज्यादा टूरिस्ट 23वें नंबर पे हमारे इंडिया में आए थे। हमारी 2018 में रैंक थी 22वीं, तो 2019 में एक कम हो गई। कुल मिला के आप देखोगे तो इंडिया की जो ओवरऑल इंटरनेशनल टूरिस्ट अराइवल्स में जो परसेंटेज था वो था one point two three, one point two three percent और एशिया एंड पैसिफिक के टूरिस्ट में कितना था? 4.97%। अगर हम बात करें travel and tourism competitiveness index की, तो travel and tourism competitiveness index की हमारी रैंकिंग्स थी लगभग 34 2019 में। ठीक है भाई, 2013 में 65 थी, तो फिर भी हम कह सकते हैं कि हम लोग बहुत इंप्रूव कर रहे हैं। फॉरेन टूरिस्ट जो इंडिया में सबसे ज्यादा आए वो कहां से आए थे? तो सबसे ज्यादा आए थे 10 कंट्रीज से, Bangladesh, USA, UK, Australia, Canada, China, Malaysia, Sri Lanka, Germany and Russia. तो they accounted for 67% of the total foreign tourist arrival in India in 2019। Okay, 57.1% tourist आए थे लीजर, हॉलीडे और रिक्रिएशन की वजह से, 14.7% बिजनेस के लिए आए थे, 12.7% तो इंडियन डायस्पोरा था जो कि अपने पहचान के लोगों के साथ मिलने के लिए आए थे। अगर टॉप 5 स्टेट्स की बात की जाए जहां पे सबसे ज्यादा डोमेस्टिक टूरिस्ट घूमने गए, मतलब इंडिया के टूरिस्ट घूमने गए, तो वो तमिलनाडु में, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र। हमारा जो डोमेस्टिक Tourism है वो 71% इन 5 स्टेट्स में कंसंट्रेटेड है।
और फॉरेन टूरिस्ट सबसे ज्यादा किन पांच स्टेटों में जा रहे हैं, लगभग 69.4%, तो वो भी हैं आपके तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और राजस्थान। यहाँ पे आ, आपका ओ, मतलब कर्नाटका नहीं है, यहाँ पे राजस्थान है। तो फॉरेन वाले हैं पांच हैं, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, राजस्थान। और डोमेस्टिक टूरिस्ट सबसे ज्यादा खींचने वाले पांच स्टेट्स हैं तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र। इंटरनेशनल Tourism को रिवाइव करने के लिए हमने क्या किया है, तो हमने ई टूरिस्ट वीजा रिजीम शुरू किया था सितंबर 2014 में 46 कंट्रीज के लिए, और अब यही e tourist visa regime 169 countries के लिए। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो ई वीजा 2015 में दिए गए थे 4.45 लाख, 2019 में पहुंच चुके उनतीस दशमलव दो आठ लाख, और जनवरी से लेकर मार्च 2021 में 8.37 लाख वीजा दे चुके हैं हम लोग। ई Tourism के अंदर भी कई तरीके के वीजा हैं, जैसे एक ई टूरिस्ट वीजा आता है, एक ई बिजनेस वीजा आता है, एक ई मेडिकल वीजा आता है, एक ई कॉन्फ्रेंस वीजा आता है, एक ई मेडिकल अटेंडेंट वीजा आता है। ठीक है भाई। फिर नेक्स्ट बात करते हैं IT-BPM Sector की। ये है information technology and business process management sector. आप कह सकते हो कि जो हमारा इंडिया का एक्सपोर्ट होता है ना मेन Service Sector का, वो इसी सेक्टर से होता है। ये जो आपके बीपीओ वगैरह आ जाते हैं ना, वो इसी पर्टिकुलर सेक्टर में आ जाते हैं। अगर आप IT-BPM इंडस्ट्री की बात करो तो 102% बढ़ी है ये ओवरऑल पिछले डिकेड में। अगर आप बात करो 1999 से लेके 2000, 1999 2000 से लेके 2009 2010, ये जो डिकेड था इसमें बहुत तेजी से इंडस्ट्री बढ़ी। 2009 2010 से लेके 2018 2019 या फिर कह लीजिए 2019 2020 तक का जो पीरियड था उसमें उतनी तेजी से नहीं बढ़ी इकोनॉमी। यहाँ पे स्टैटिस्टिक्स दे रखे हैं, पिछले 10 सालों का इंक्रीज है एंडिंग इन 2019-20, तो पिछले 10 इयर्स एंडिंग 2019-20, यहां पे जो ओवरऑल इंडस्ट्री की ग्रोथ रेट रही है IT-BPM की, वो रही है 102%। ठीक है, और कितनी पहुंच गई है रेवेन्यू में, 190.5 बिलियन डॉलर। तो this IT-BPM sector is worth 190.5 billion dollars in 2019-20। इसमें 18 लाख एम्प्लॉइज आ गए एक्स्ट्रा, मतलब कि ओवरऑल हमने एक्स्ट्रा 18 लाख एम्प्लॉइज भी यहाँ पे जोड़ा। देखिए बहुत स्पेसिफिक स्टैटिस्टिक्स है, मैं आपको इनकरेज नहीं करूंगा कि आप इतने स्पेसिफिक स्टैटिस्टिक्स को जानें। जो भी स्टैटिस्टिक्स मैं आपको करंट अफेयर्स में बताता हूं उतने इनफ है। कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बता देता हूं। अगर हम बात करें अपने एक्सपोर्ट्स की, तो IT-BPM Sector में अगर मैं आपको बात करूं तो IT-BPM Sector में सबसे ज्यादा जो हम एक्सपोर्ट करते हैं वो हम यूएसए को करते हैं। अप्रोक्सीमेटली 91 बिलियन डॉलर्स के एक्सपोर्ट 2019-20 में लगभग 62% of the total exports. Approximately 91 billion dollars of export out of the total BPM services, जो कि बनता है लगभग 62%, ये हमने यूके में किए हैं। लगभग 17% हमने यूके में किए हैं, जो कि बनता है 24.7 बिलियन डॉलर्स, और लगभग 11.4% एक्सपोर्ट हमने यूरोप में किए हैं, जिसमें यूके नहीं आता है, और जिसमें कह लीजिए कि 7.6 परसेंट एक्सपोर्ट हमने एशिया पैसिफिक में किए। तो ये जो IT-BPM के हमारे एक्सपोर्ट्स हैं, 62 परसेंट एक्सपोर्ट्स यूएसए को, ठीक है, 17 परसेंट एक्सपोर्ट्स यूके को, यूरोप को 11.4 परसेंट एक्सपोर्ट्स। अब चूंकि यूके हम अलग से काउंट कर चुके हैं तो इस यूरोप में यूके इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है। और एशिया पैसिफिक को हमने एक्सपोर्ट किया 7.6 परसेंट। एब्सोल्यूट टर्म्स में देखा जाए तो यूएस को एक्सपोर्ट किया 91 बिलियन डॉलर्स इन 2019-20, यूके को किया आपका 24.7 बिलियन डॉलर्स, यूरोप को किया कितना 11.4 परसेंट और एशिया पैसिफिक को 7.6 परसेंट। अब बात यह कि यह है 2019-20 का डाटा, और अब 2020-21 और 21-22 के डाटा भी अपडेट हो रहे हैं लेटेस्ट करंट अफेयर्स में, तो इसीलिए मैं इन डाटास को बहुत ज्यादा डिटेल में आपको नहीं बता रहा हूं। फिर अगर आप यूनिकॉर्न्स की बात करो, यूनिकॉर्न क्या होते हैं, तो वो एंटरप्राइजेज जिनकी करंट मार्केट वैल्यूएशन एक बिलियन डॉलर से ज्यादा है। तो अगर एक बिलियन डॉलर से ज्यादा का कोई एंटरप्राइज है हमारे देश में तो उसको आप बोलोगे यूनिकॉर्न है, ठीक है। अब तो हमारे देश में बहुत सारे एडटेक ही यूनिकॉर्न बदल चुके हैं, आपको पता ही है कौन कौन सी एडटेक कंपनीज यूनिकॉर्न बन चुकी हैं। हालांकि अगर आप देखोगे तो नासकॉम की टेक स्टार्टअप रिपोर्ट आई 2021 की, तो नासकॉम की जो टेक स्टार्टअप रिपोर्ट है 2021 की, इसने बोला कि यूएस में 243 यूनिकॉर्न्स है, चाइना में 227 यूनिकॉर्न्स है, इंडिया में 38 यूनिकॉर्न्स है। याद रखिएगा, इंडिया में 38 यूनिकॉर्न्स है, मतलब 38 ऐसी कंपनीज है जिनका करंट वैल्यूएशन एक बिलियन डॉलर से ज्यादा है। फिर ओवरऑल जो भी सर्विसेज के प्रोडक्ट्स बेचे जाते हैं हमारे इंडियन मार्केट में, उसके लिए कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट भी बनाया गया है 2019 में। ये जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है 2019 का, इसको इनैक्ट किया गया था आपका 2020 जुलाई में। तो ये कंज्यूमर्स को एम्पावर करता है, उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करता है। बहुत सारे यहाँ पे प्रोटेक्शन के लिए फोरम्स बना रखे हैं, जैसे consumer protection council, consumer disputes redressal commission, mediation, product liability. तो ओवरऑल आप देखोगे कि जब भी कोई ई कॉमर्स एंटिटी किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन देती है, किसी भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन गलत निकलती है, तो रिफंड देना, रिटर्न करना, पेमेंट वापस करना, इस प्रकार की बहुत सारी चीजें कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 में कवर करती हैं। फिर बात करते हैं हम लोग पोर्ट और Shipping सर्विसेज की। पोर्ट और Shipping सर्विसेज की बात की जाए तो भैया देखिए, जो भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट आता है हमारे देश में 90% बाई वॉल्यूम, ध्यान रखिएगा, एक चीज होती है बाई वॉल्यूम, एक चीज होती है बाई मनी, ओके। तो बाई वॉल्यूम 90% आता है हमारा Ports के थ्रू, जो ओशन से सामान आता जाता है, और 10% आप कह सकते हो कि जो बाई वॉल्यूम है वो आपका एरोप्लेन से आएगा, एयर कार्गो से आएगा। 70% बाई वैल्यू आपका पोर्ट से आता है, 30% बाई वैल्यू कार्गो से आता है। एयर कार्गो आप समझिए, प्लेन से अगर कोई चीज एक्सपोर्ट या इंपोर्ट हो रही है तो प्लेन से तो वैसे भी ट्रेवल बहुत महंगा होता है, और शिप से जो ट्रेवल होता है सस्ता होता है। तो प्लेन से जो वैसे भी चीज जाएगी वो बहुत ज्यादा, या तो वो चीज होगी जो जल्दी खराब हो जाती हो, या फिर वो चीज होगी जो कि बहुत ज्यादा हाई वैल्यू की हो, जैसे फॉर एग्जाम्पल डायमंड्स। अभी डायमंड को पोर्ट से थोड़ा ना एक्सपोर्ट करोगे यार, डायमंड तो छोटे से हैं, वो प्लेन से एक्सपोर्ट होंगे, हाई वैल्यू आइटम है, समझ गए। तो ओवरऑल पोर्ट से बाई वॉल्यूम 90 परसेंट सामान एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है और पोर्ट से बाई वैल्यू 70 परसेंट सामान एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है। हमारे देश में 13 मेजर Ports हैं और 200 माइनर Ports हैं। अगर दुनिया भर में शिप्स की बात की जाए तो इंडियन कंपनीज 2019-20 में 1431 शिप्स को ओन करती थी, 2014-15 में 1210 को ओन करती थी। एक percent world fleet of ships as of January 2020 किसके पास है? इंडिया के पास। मतलब दुनिया में जितने भी टोटल शिप्स हैं ये आपके एक्सपोर्ट इंपोर्ट वाले, इसमें से एक प्रतिशत इंडियन कंपनीज के पास है। हमारे मेजर Ports की कैपेसिटी है 1534.91 MTPA। MTPA क्या होता है? Million tons per annum. Okay, जो Ports हैं जैसे कि दीनदयाल पोर्ट, कांडला, पारादीप, जेएनपीटी, विशाखापट्टनम, चेन्नई, इनकी सबसे ज्यादा कार्गो कैपेसिटी है एज ऑफ मार्च 2020। ओवरऑल आप देखो तो हमारे यहाँ पे जो टर्न अराउंड टाइम है शिप्स का वो भी इंप्रूव कर रहा है। अब आप बोलोगे सर ये टर्न अराउंड टाइम क्या होता है? तो मान लो दुबई से शिप लोड होकर इंडिया के मुंबई पोर्ट पे आया, तो मुंबई पोर्ट पे वो पहुंचा, उस पर से सामान उतरेगा, उसके ऊपर फिर से सामान चढ़ेगा और फिर वो वापस चलने को तैयार हो जाएगा। इसको आप बोलते हो टर्न अराउंड टाइम। ये टर्न अराउंड टाइम जितना कम होता है उतना ज्यादा एफिशिएंट होता है काम किसी एक पर्टिकुलर पोर्ट का, क्योंकि मेन जो टाइम लगता है ना वो सामान को उतारने में और सामान को चढ़ाने में लगता है। हमने इस टर्न अराउंड टाइम में काफी इंप्रूवमेंट किया है। 2014-15 में हमारा टर्न अराउंड टाइम चार दिन था, अब 2020-21 में हमारा टर्न अराउंड टाइम लगभग दो दशमलव बासठ दिन आ गया। लेकिन अगर आप ग्लोबल एवरेज देखोगे तो global average turn around time का है 0.97 डेज, मतलब अभी भी हम लोग 2.62 से बहुत ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं। ओवरऑल हमारे इंडियन कोस्ट लाइन के रिसोर्सेज को प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करने के लिए हमारी भारत सरकार ने सागरमाला प्रोग्राम चलाया ताकि पोर्ट लेड डेवलपमेंट हम लोग कर सकें, अपनी logistic cost of import export को कम कर सकें। ठीक है, ये सब बातें यहाँ पे हैं। तो डोमेस्टिक कार्गो की कॉस्ट को कम करने के लिए सागरमाला प्रोग्राम। अब समझिए बात को, जो कार्गो देश के अंदर आ रहा है और पोर्ट से नीचे उतर रहा है वो जाएगा भी तो। अब मुंबई पे कोई कार्गो उतर रहा है, हो सकता है लखनऊ में ऑर्डर प्लेस हुआ, हालांकि लखनऊ वाला कलकत्ता पोर्ट से भी ऑर्डर प्लेस कर सकता है, बट ओवरऑल जो हमारे इंटीरियर स्टेट्स हैं जैसे लखनऊ हो गया आपका, ओवरऑल अहमदाबाद हो गया, जो कि बहुत ज्यादा समुद्र के पास नहीं, चलो अहमदाबाद फिर भी समुद्र के पास है, मान लो इंदौर की बात कर लो, दिल्ली की बात कर लो, तो अगर यहां से कोई सामान पोर्ट से एक्सपोर्ट होना है तो मुंबई वगैरह जाएगा या गोवा जाएगा या गुजरात के कांडला मुंद्रा पोर्ट जाएगा। तो ये जो जाने आने का खर्चा होता है ना सामान का, ठीक है, पोर्ट तक पहुंचने का या पोर्ट से इंटीरियर में लाने का, इसको कम करने का भी जो बहुत सारे आइडियाज हैं ये दिए गए थे सागरमाला प्रोग्राम के अंदर। Logistical cost of bulk commodities को घटाने के आइडियाज दिए गए थे सागरमाला प्रोग्राम के अंदर। फिर यूनियन बजट 2020, सॉरी यूनियन बजट 2021-22 में कुछ और बातें बोली गई हैं। जो बड़े-बड़े मेजर Ports है ना, उन मेजर Ports की ऑपरेशनल सर्विसेज को मैनेज करने के लिए प्राइवेट पार्टनर्स को इंट्रोड्यूस करने की बात की जा रही है।
जैसे जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट हो गया, हर एक बड़े पोर्ट का अपना खुद का एक पोर्ट ट्रस्ट होता है। उस पर्टिकुलर पोर्ट ट्रस्ट का मैनेजमेंट बहुत ज्यादा जरूरी होता है। वो डिसाइड करता है कि वो पोर्ट ट्रस्ट कितनी एफिशिएंटली काम करेगा। तो पोर्ट ट्रस्ट का मैनेजमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है। तो जो मेजर Ports हैं हमारे देश के, उनका मैनेजमेंट एक प्राइवेट प्लेयर करे, एक इंटरनेशनल प्राइवेट प्लेयर इस मैनेजमेंट को करता है, तो बेस्ट नोन वर्ल्ड प्रैक्टिसेस को हम जान पाएंगे। फिर फ्लैगिंग ऑफ मर्चेंट शिप्स। अभी फ्लैगिंग ऑफ मर्चेंट शिप्स क्या है? जब कोई पर्टिकुलर शिप चल रहा होता है, हमारे इंडिया के जो मर्चेंट शिप हैं जब वो चल रहे हैं, तो उन पे अगर आप भारत देश का झंडा लगाते हो तो रिप्रेजेंटेटिव हो जाता है वो देश का। तो अगर आप भारत देश का झंडा लगाओगे तो फिर हमारे देश की सरकार की थोड़ी बहुत रेगुलेटरी पावर्स भी आ जाएंगे, वो सेफ्टी ऑडिट्स कर सकते हैं, सेफ्टी चेक्स कर सकते हैं। तो अगर मर्चेंट शिप्स को यहाँ पे फ्लैग किया जाता है तो भारत सरकार यहाँ पे उस पर्टिकुलर मर्चेंट कंपनी को थोड़ी बहुत सब्सिडी देगी, थोड़ा बहुत पैसों का सपोर्ट देगी, क्योंकि वो भारत सरकार के रेगुलेटरी एम्बिट के अंदर आ रहे हैं। समय समय पर भारत सरकार उनका सेफ्टी ऑडिट करवा सकती है और उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करना भी भारत सरकार की जिम्मेदारी हो जाएगी। हालांकि किसी भी पर्टिकुलर मर्चेंट शिप के ऊपर भारत का झंडा लगा हो चाहे ना लगा हो, अगर इंडियन वाटर्स में उसके खिलाफ कोई खतरा है या इंटरनेशनली भी हमारा कोई एयरक्राफ्ट कैरियर चल रहा है पानी में तो वो प्रोटेक्ट करता है, हमारा कोई फ्रिगेट चल रहा है ओशन में तो वो प्रोटेक्ट करता है इस प्रकार के मर्चेंट शिप को, चाहे वो किसी भी देश का मर्चेंट शिप हो, मर्चेंट शिप हो। फिर एक रिसाइकलिंग ऑफ शिप्स एक्ट 2019 इनैक्ट किया गया था, जिसके चलते हमारे गुजरात में जो अलंग वाला इलाका है वहां पे 90 शिप्स रिसाइकलिंग यार्ड्स हैं। तो जो शिप खराब हो जाते हैं, पुराने हो जाते हैं, उनके वेस्ट स्क्रैप को निकाल के उनको रिसाइकल करके नए प्रोडक्ट्स बनाने के लिए चीजें तैयार करना, ये सब आपका रिसाइकलिंग ऑफ शिप एक्ट में बताया गया है। ओवरऑल रिसाइकलिंग कैपेसिटी हमारे पास 4.5 मिलियन लाइट डिस्प्लेसमेंट टन की, और ऐसा बोला जा रहा है कि हम अपनी इस कैपेसिटी को डबल करेंगे और दुनिया भर में जो भी शिप्स रिसाइकल होते हैं उनको हम इंडिया में लाके रिसाइकल करेंगे। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, क्या होता है ना कि जब आप शिप्स को रिसाइकल करते हो ना, शिप एक बहुत लंबे समय से चल रहा होता है, उसमें बहुत गंदगी होती है, तो ओवरऑल उसकी रिसाइकलिंग में इंडिया की इकोलॉजी को नुकसान पहुंचेगा। इसीलिए जो रिसाइकलिंग ऑफ शिप्स एक्ट 2019 है ना, इसको काफी क्रिटिसाइज किया गया है और ये बोला गया कि भाई चलो तुम इंडिया के शिप्स रिसाइकल कर रहे हो तो समझ में आ रहा है, ये यूएस और यूरोप ये अपनी गंद भी आके इंडिया में रिसाइकल करवाएंगे। तो इस चीज को लेके इस रिसाइकलिंग ऑफ शिप्स एक्ट 2019 को काफी क्रिटिसाइज भी किया गया। फिर हम बात करते हैं अपने स्पेस सेक्टर की। अगर स्पेस सेक्टर की बात करें तो इंडिया का स्पेस सेक्टर एक्सपोनेंशियली ग्रो किया है। पांच डिकेड्स पहले से अगर आप देखोगे तो अब इंडिया का स्पेस सेक्टर काफी ग्रो कर चुका है। उसके चलते हमारी बहुत सी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स हैं, telecom satellites, broadband satellites, navigation, meteorology, बहुत प्रकार की सैटेलाइट्स हमने लॉन्च की हैं और उससे हम लोग ओवरऑल अपने टेक्नोलॉजिकल इकोसिस्टम को सुधार रहे हैं।
इंडिया ने 2019-20 में स्पेस प्रोग्राम पे 1.8 बिलियन डॉलर्स खत्म किए। हालांकि ओवरऑल अगर आप यूएस चाइना जैसी कंट्री से कंपेयर करोगे तो हमने बहुत कम पैसा खत्म किया है। यूएस ने इंडिया के 10 गुना 2019 में और चाइना ने इंडिया के 6 गुना 2019 में खत्म किया था अपने स्पेस सेक्टर में। अगर हर साल देखो तो इंडिया 5 से 7 सैटेलाइट्स लॉन्च करता है, लेकिन अगर आप रशिया यूएसए चाइना को देखोगे तो रशिया हर साल ऑन एन एवरेज 19 सैटेलाइट लॉन्च करता है, यूएसए हर साल ऑन एन एवरेज 25 सैटेलाइट लॉन्च करता है और चाइना तो सबसे आगे निकल गया, वो हर साल 34 सैटेलाइट्स लॉन्च करते हैं। तो सैटेलाइट लॉन्चिंग हमारी जबरदस्त है, but we are nowhere near US Russia and China. But चलिए हम लोग कंपीट एक बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल से कर रहे हैं तो लॉन्ग टर्म में ओवरऑल हमें कुछ ना कुछ तो फायदा होगा ही। ज़्यादातर हमारा फोकस कहाँ पे, तो सैटेलाइट कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स पे, जैसे इनसैट सैटेलाइट्स, जी सैट सैटेलाइट्स, फिर गगन और नाविक सिस्टम हमने बनाया हमारा satellite navigation system, earth observation satellites और बहुत सारे space based weather forecasting, disaster management के सैटेलाइट्स हम लोग अक्सर कर लॉन्च करते रहते हैं। आपसे एक सवाल है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। रिसेंटली ये कुछ दिन पहले की न्यूज़ है, जो लोग बहुत बाद में देख रहे हैं इस वीडियो को वो डेट्स आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कौन सी एक सैटेलाइट लॉन्च इंडिया में फेल हुआ है? रिसेंटली एक सैटेलाइट लॉन्च इंडिया में फेल हुआ है, वो कौन सा फेल हुआ है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो ये जो स्पेस सेक्टर है वो हमारी कॉमर्शियल नीड्स के तो ज़रूरी है ही, हमारे नेशनल सिक्योरिटी के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Overall military activities, military surveillance के लिए भी ये पर्टिकुलर स्पेस सेक्टर का एडवांस्ड होना हमारे लिए ज़रूरी है। फिर बात करते हैं कॉमर्शियलाइजिंग स्पेस सेक्टर। इसका क्या लॉजिक है कॉमर्शियलाइजिंग स्पेस सेक्टर का? देखिए जो इंडिया का स्पेस सेक्टर प्रोग्राम है, this is one of the most developed in the world. भले ही हम चाइना, रशिया, यूएस से पीछे हैं, बट ज़्यादातर कंट्रीज से हम लोग आगे हैं और हम लोग इसको ओवरऑल कॉमर्शियली वायबल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यूएस में देखिए आपके एलॉन मस्क की स्पेस एक्स, इस प्रकार की जो कंपनीज हैं, ठीक है ना, वो क्या कर रही हैं, वो जैसे वर्जिन का ये जो भी स्पेस लॉन्च हुआ था जिसमें अब वो स्पेस Tourism शुरू करने वाले हैं, अमेजोन भी इसमें घुस रहा है। तो इस प्रकार से हम भी प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट कर रहे हैं अपने स्पेस सेक्टर में। उसके लिए हमने एक न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड करके पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज बनाया है, इन स्पेस करके हमने प्रोग्राम बनाया है, Indian National Space Promotion and Authorisation Centre, जिसमें इंडस्ट्रीज और इन्वेस्टमेंट्स को प्रमोट किया जाएगा स्पेस सेक्टर में। इसके बारे में काफी मैंने आपको पहले बताया, गॉट इट, बहुत चीजें मैं आपको इसके बारे में पहले बता चुका हूं। अपने करंट अफेयर्स में मैं इसके बारे में रेगुलरली बात करता रहता हूं, मेरे करंट अफेयर्स को देखते रहिए रेगुलरली, आपको चीजें वहां पे पता चलती रहेंगी, ठीक है। फिर क्या पता है, government has identified following 5 areas for attracting key investment. कहां कहां पे गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रही है, यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। हालांकि वो उतना रेलेवेंट नहीं है, ये पुरानी बातें हो गई हैं। अब बात करते हैं Offshore Fund Management की।
ये Offshore Fund Management का क्या चीज है? देखिए, ग्लोबल फाइनेंशियल सेंटर्स हैं दुनिया में बहुत बड़े बड़े, जैसे फॉर एग्जांपल लंदन हो गया, न्यूयॉर्क हो गया, आपका हांगकांग हो गया। यहाँ पे बड़ी बड़ी एसेट मैनेजमेंट कंपनीज हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने आईआईएम अहमदाबाद से एग्जांपल मैंने कई बार दिया है कि आईआईएम अहमदाबाद से आपने एमबीए किया और ओवरऑल आपको ये फाइनेंस में आपने एमबीए किया है और आपको फिर मान लीजिए इन्वेस्टमेंट बैंकर की जॉब मिल जाती है वॉल स्ट्रीट न्यूयॉर्क में। तो वहां पे आप जाके फिर इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में काम करोगे, मर्जर्स एंड एक्विजिशंस पे काम करोगे, कुछ लोग एसेट मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में काम करेंगे, तो दूसरों का पैसा इन्वेस्ट करेंगे। तो ये फाइनेंशियल सर्विसेज होती हैं। तो ये जो फाइनेंशियल सर्विसेज हैं इनको इंडिजनाइज करने की बात की जा रही है। समझ गए आप बात को? ये चैंपियन सेक्टर है, ये एक हाई वैल्यू सेक्टर है। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो इंडिया के जो फाइनेंशियल सर्विसेज के एक्सपोर्ट्स है ना, वो रिसेंटली सालाना पांच बिलियन डॉलर के, बहुत कम है। ओवरऑल जो टोटल हम लोग सर्विस एक्सपोर्ट करते हैं उसमें से जो फाइनेंशियल सर्विस हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं वो बहुत कम है। दो हज़ार अठारह उन्नीस में लगभग दो दशमलव तीन परसेंट थी, दो हज़ार ग्यारह बारह में चार पॉइंट दो परसेंट थी। तो टोटल और सर्विसेज एक्सपोर्ट्स में हमारा फाइनेंशियल सर्विसेज का जो एक्सपोर्ट है वो बहुत कम है। अब आप बोलोगे सर ये क्या है फाइनेंशियल सर्विसेज का एक्सपोर्ट, तो समझिए बात को। मान लो हांगकांग में कोई एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, उस एसेट मैनेजमेंट कंपनी ने दुनिया भर के बहुत बड़े बड़े फंड्स में पैसा डाल दिया। तो मान लो हांगकांग में कोई एबीसी करके एसेट कंस्ट्रक्शन कंपनी है, इसमें एप्पल के पेंशन फंड ने पैसा डाला एक बिलियन डॉलर, अमेजॉन के पेंशन फंड ने एक पैसा डाला एक बिलियन डॉलर, फिर ब्राजील के किसी कंपनी के पेंशन फंड ने पैसा डाला पांच सौ मिलियन डॉलर, किसी और ने चार सौ मिलियन डॉलर डाला, किसी ने तीन बिलियन डॉलर डाला, तो बहुत बड़ा फंड बन गया हांगकांग में। अब हांगकांग की जो फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं दुनिया भर के मार्केट में इसको इन्वेस्ट करेंगे और एक मार्केट इंडिया भी है। तो ये जो फंड्स हैं ये फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट के माध्यम से इंडिया के मार्केट में एंट्री करेंगे, इंडिया के बॉन्ड मार्केट से प्रॉफिट कमाएंगे और फिर ये प्रॉफिट के साथ अपने इन्वेस्टर्स के पास वापस जाएंगे। तो ओवरऑल फंड किसका इन्वेस्ट हो रहा है? एप्पल का, जो कि यूएस में है, यूके की कोई कंपनी हो सकती है, ब्राजील की कंपनी हो सकती है। उसकी रूटिंग किसके थ्रू हो रही है? हांगकांग के थ्रू हो रही है। इन्वेस्ट कहां हो रहा है? इंडियन मार्केट में और बाकी दुनिया के मार्केट में। तो हमारे देश में सरकार बोल रही है कि जब इंडियन मार्केट से अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हमारे देश में आते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, पैसा कमा के जाते हैं, तो हम फाइनेंशियल सर्विसेज क्यों नहीं दे सकते? हांगकांग और लंदन जैसे एसेट जो मैनेजमेंट कंपनीज है वो हमारे देश में क्यों नहीं खोली जा सकती? हम क्यों नहीं फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते? हम क्यों नहीं कोई ऐसी कंपनी खोल सकते जहां पे दुनिया भर के पेंशन फंड्स पैसा डालें और फिर हमारे फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स उसको दुनिया भर के मार्केट में लगाएं? इसी को बोला जाता है फाइनेंशियल सर्विसेज एक्सपोर्ट। और इस फाइनेंशियल सर्विसेज एक्सपोर्ट को भी सुधारने की कोशिश की जा रही है, लेकिन यहाँ पे कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे।
क्या है ना, जब भी सिक्योरिटीज की बात होती है, फाइनेंस में इन्वेस्टमेंट की बात होती है, तब Security and Exchange Board of India play में आ जाता है। अब हांगकांग जैसी कंट्री, सिंगापुर जैसी कंट्रीज, इनको टैक्स हेवन समझा जाता है। यहाँ पे जो एसेट मैनेजमेंट कंपनीज काम करती है ना, इनको टैक्सेस में बहुत प्रकार के रिबेट मिलते हैं। इंडिया में अगर इस प्रकार की कंपनीज काम करेंगी तो हो सकता है टैक्सेस में उनको उस प्रकार के रिबेट ना मिल पाए। बहुत सारे रेगुलेटरी लूप होल्स और रिस्ट्रिक्शंस इन कंपनीज को मिले। तो हमें हमारे रेगुलेटरी आर्किटेक्चर को बदलने की जरूरत है, टैक्सेस को बहुत हद तक प्रून करने की जरूरत है अगर हमको अपने फाइनेंशियल सर्विसेज के एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है। हांगकांग एक प्रकार का टैक्स हेवन ही है, इसलिए जो बड़ी बड़ी आपकी फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स वाली कंपनी होती है वो वहां पे बेस्ड है। तो इसीलिए ओवरऑल हमारे जो रेगुलेटरी लूप होल्स हैं, जो एक्सेसिव फाइनेंशियल रिस्ट्रिक्शंस हैं, सेबी की जो एक्सेसिव आप कह सकते हो इंटरफेरेंस है, एक्सेसिव टैक्स लगाना इस प्रकार की कंपनीज के काम के ऊपर, जब तक हम ये करेंगे तब तक ऐसी फाइनेंशियल सर्विसेज जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो हमारे देश में धंधा नहीं खोलेंगे। और अगर ये फाइनेंशियल सर्विसेज एक्सपोर्ट हमारे देश में खुल जाते हैं, हमारे यहाँ पे ऐसा कोई सेंटर बन जाता है, तो लॉन्ग टर्म में भाई बल्ले बल्ले है इंडिया की। फिर यहाँ पे बात की जा रही है comparison between manufacturing and services sector. हम मैन्युफैक्चरिंग और Service Sector के बीच का कंपैरिजन मैंने भाई आपको बहुत बताया। भाई देखिए, दुनिया भर में हम लोग अपने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे Service Sector को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हमको अपनी इकोनॉमी को 8 से 10% पे बढ़ाना है तो हमें अपने Service Sector को बहुत तेजी से बढ़ाना है। हमारा Service Sector ही एक ऐसा सेक्टर है जो चाइना जैसी कंट्री से कम्पीट कर सकता है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हमारा चाइना से बहुत पीछे है। इनफैक्ट 1991 में जब चाइना ने अपना मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर सुधारना शुरू किया और हमने 2003 में सुधारना शुरू किया, तो चाइना का 1991 का मार्केटिंग सेक्टर इंडिया के 2003 जैसा ही था, बट वो कंपेरेटिवली लेस टाइम में बहुत आगे निकल गए, हम उनसे बहुत पीछे हैं। ओवरऑल अगर आप देखो तो सर्विसेज फिर भी हमारी ठीक है। दुनिया भर में ओवरऑल अगर आप सर्विसेज के एक्सपोर्ट का क्वांटम देखोगे तो तीन percent of the services exports in the world market India करता है। इसको हम 15% तक बनाने का टारगेट कर रहे हैं, बट उसके लिए हमें बहुत सा आप कह सकते हो इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। ओवरऑल जो मैकेनिज्म है, जो एनवायरनमेंट है, उसको सुधारना पड़ेगा। ब्ला ब्ला बातें यहाँ पे लिख रखी हैं। फिर आगे बहुत सारी इरेलीवेंट बातें भी यहाँ पे लिख रखी हैं, उन रिलेवेंट बातों को मैं स्किप कर रहा हूँ। लीगल सर्विसेज में मैंने आपको बताई दिया, जैसे for example need for FDI। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई Service Sector में FDI आती है, बट कुछ सेक्टर्स में FDI को हमने बहुत हद तक रोक रखा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल लीगल सर्विसेज, तो लीगल सेक्टर में जो बार काउंसिल है वो नहीं चाहता कि फॉरेन लॉयर्स आए इंडिया के अंदर, फॉरेन लॉ फर्म्स आए इंडिया के अंदर, तो लीगल सेक्टर में हमारी FDI अलाउड नहीं है। तो इस प्रकार की जो रिस्ट्रिक्शंस उनको रोकने की जरूरत है, ये सब यहाँ पे बताया जा रहा है। फिर फाइनली कोविड नाइनटीन और Service Sector की बात की गई तो आत्मनिर्भर भारत के अभियान के अंदर 20 लाख करोड़ है, उसमें से एमएसएमईज को एक बहुत बड़ा चंक प्रोवाइड किया गया और ये एमएसएमईज भी Service Sector को बढ़ाने में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। ये सब बातें यहाँ बताई जा रही हैं। तो कुल मिला के सार यही था चैप्टर का। यहाँ पे हमारा चैप्टर नंबर 10 खत्म होता है। अगला है chapter number 11 Indian financial market.
जिसको मैं जल्दी आपके लिए कवर कराऊंगा। वहाँ पे आपको मनी मार्केट क्या होता है पता चलेगा, आपको पता चलेगा कि कैपिटल मार्केट क्या होता है, ओवरऑल डिटेल में वो भी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो आई होप आपको ये सब चीज़ें समझ में आ रही हैं दोस्तों। इस प्रकार के जो लेक्चर्स हैं उनसे अगर आपको मदद मिल रही है तो आप अपना व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। एक कमेंट तो छोड़ के जाइए, बहुत फालतू की चीज़ें भी लिखी मैंने, सब स्किप की। अब मैं स्टैटिस्टिक्स आपके दिमाग में भर दूं, फालतू की चीज़ों के साथ आपको कंफ्यूज करूं, उसका क्या मतलब है? इससे बेटर है कि मैं आपको काम की चीज़ बताऊं, रेलेवेंट चीज़ें बताऊं, वो वही मैं बता रहा हूँ। अगर हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में ज्वाइन करिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए, और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, चाहे तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं।